गीता, चलो, तुम ये टोकरी लेकर घर की तरफ़ चलो, मैं निहारिका के साथ थोड़ी सब्ज़ियाँ और काट कर लाती हूँ। ठीक है माँ, मैं चलती हूँ, आप आ जाना।
पुष्पा अपनी दोनों बेटियों के साथ खेतों में काम करके जैसे तैसे अपना घर चला रही थी। उसकी दोनों बेटियाँ खेतों में उसकी बहुत मदद करती थीं। उन्हीं के सहारे से वो सब्ज़ियाँ बेचकर गुजारा किया करती थी।
निहारिका, तुम घर का काम कर लो, मैं तुम्हारी बड़ी बहन गीता के साथ बाज़ार जा रही हूँ, ये सारी सब्ज़ियाँ लेकर। लेकिन माँ, घर के काम तो मैंने पहले ही कर दिए थे, क्यों ना मैं भी आपके साथ बाज़ार करूँ? ठीक है बेटी, चलो।
पुष्पा अपनी दोनों बेटियों के साथ सब्ज़ियाँ टोकरी में भरकर बाज़ार में ले आती है। तीनों माँ बेटी बाज़ार में एक कोने पर सब्जियों की टोकरी उतार कर रखती हैं, जिसके बाद वो एक पन्नी बिछाती हैं और उसके ऊपर सारी सब्ज़ियाँ लगा देती हैं।
सब्ज़ी ले लो सब्ज़ी, हरी हरी सब्ज़ी सब्ज़ी ले लो सब्ज़ी, हरी हरी सब्ज़ी।
गीता की आवाज़ लगाते ही वहाँ कुछ लोग आना शुरू कर देते हैं।
अरे, भिंडी और तोरी कैसे दे रही हो? ज़्यादा महँगे नहीं है बहन जी, बहुत सस्ते हैं, ले लो, सही दाम पर लगा दूँगी। भिंडी सौ रुपए किलो और तोरी अस्सी रुपए किलो। हे भगवान, इतना महँगा दे रही हो, इससे अच्छा तो मैं किसी बड़ी दुकान से ही खरीद लूँगी। पता नहीं तुम्हारी सब्ज़ी कैसी है। नहीं बहन, ऐसा नहीं है, बहुत साफ़ सुथरी सब्ज़ी है और साथ में अभी अभी फ्रेश तोड़ कर ला रही हूँ अपने खेत से।
ललिता जैसे ही भिंडी और तोरई उठाकर देखती है, उसे सब्ज़ियाँ ताजी ही लगती हैं।
और कहीं पर लेने जाऊँगी तो ऐसी ताज़ी सब्ज़ी तो नहीं मिलेगी, ऊपर से दाम भी बहुत ज़्यादा लगाएँगे। वैसे ही बेचारी ज़्यादा महँगी भी नहीं बेच रही, सही खरीद लेती हूँ। हम्म।
इस तरह ललिता ऐसा सोचने के बाद पुष्पा से ही भिंडी खरीद लेती है। ऐसे ही पूरे बाज़ार में एक से दो ही ग्राहक आकर पुष्पा से सब्ज़ियाँ खरीदते हैं। बाकी के सब बड़ी बड़ी दुकानों से ही खरीदते हैं।
रात हो रही है और अभी तक हमारे पास और कोई नहीं आया। अब हम लोग क्या करें, इतनी सारी सब्ज़ियाँ बच गई हैं। माँ, एक काम करते हैं, इन्हें वापस घर लेकर चलते हैं, कल सुबह सुबह यहाँ वापस आकर लगा देंगे। हाँ माँ, दीदी बिल्कुल सही कह रही है।
अपनी दोनों बेटियों की बात सुनकर पुष्पा सब्ज़ियाँ वापस टोकरी में भरकर घर वापस आ जाती है। घर आने के बाद जब वो खाना बनाने जाती हैं तो सिलेंडर की गैस खत्म हो जाती है।
अब क्या करें, एक तो गर्मी इतनी है, चूल्हे पर खाना बनाया नहीं जाएगा, ऊपर से लकड़ियाँ भी नहीं हैं। यही कुछ पैसे कमाए थे आज, अब ये भी गैस लाने में खत्म हो जाएँगे।
पुष्पा बहुत ज़्यादा परेशान होती है। कुछ तो गर्मी के चलते, कुछ अपनी गरीबी के चलते। वो जो भी पैसे कमाती है, उनसे वो सिलेंडर में गैस भरवा देती है, जिससे वो सब उस दिन खाना खाते हैं।
एक तो गरीबी हमारा कभी पीछा नहीं छोड़ती, ऊपर से ये गर्मी भी हमारे पीछे पड़ गई है। देखो ना कितनी रात हो गई और अभी तक लाइट नहीं आई।
तभी पूरे गाँव की लाइट आ जाती है, लेकिन उनके घर में लाइट नहीं आती।
माँ देखो, गाँव के सभी घर में लाइट जगमगा रही है, लेकिन हमारे घर में ही लाइट नहीं आ रही है। ऐसा क्यों हो रहा है माँ? तुम लोग तो जानते हो ना तुम्हारी माँ कितनी गरीब है। गरीबी के चलते मैंने अभी तक मीटर भी नहीं लगवाया, शायद इसीलिए हमारी लाइट नहीं आ रही है। अब हमारे पास और कोई चारा नहीं है, तुम दोनों यहाँ लेट जाओ, मैं तुम्हारी हवा कर दूँगी। लेकिन माँ, थकी हुई तो आप भी हो, चलो आप भी सो जाओ। नहीं मेरी प्यारी बेटियों, मैं बिल्कुल ठीक हूँ, तुम दोनों आराम से सो जाओ।
पुष्पा रात भर अपनी बेटियों को हाथ वाले पंखे से हवा करती रहती है। अगले दिन जब सवेरा होता है तो सुबह के चार बज जाते हैं। पुष्पा कल की बची हुई सभी सब्जियों पर हल्का हल्का पानी डालकर उन्हें टोकरी में भर लेती है।
ये सब्ज़ी बिल्कुल फ्रेश ही लगनी चाहिए ताकि लोग इन सब्जियों को खरीद सकें।
पुष्पा अपनी दोनों बेटियों को घर छोड़कर ही अकेले सब्ज़ी बेचने पहुँच जाती है। वो पूरी दोपहरी गर्मी में धूप के नीचे बैठकर सब्ज़ियाँ बेच रही होती है, जिससे उसे गर्मी में चक्कर भी आने लगते हैं।
हे भगवान, कितनी गर्मी हो रही है। ये गर्मी तो कम होने का नाम ही नहीं ले रही। मुझे तो इस गर्मी में चक्कर भी आने लगे हैं। अभी एक काम करती हूँ, वापस घर लौट जाती हूँ, क्योंकि किसी को सब्ज़ियाँ तो खरीदनी है नहीं।
पुष्पा वापस टोकरी में सब्ज़ी भरकर घर आ जाती है, जहाँ उसकी दोनों बेटियाँ कहती हैं।
अरे माँ, आप अकेले ही चली गई थी? ये क्या? आपकी तो बहुत ज़्यादा बुरी हालत हो रही है गर्मी से। रुको, मैं आपके लिए मटके का पानी लेकर आती हूँ।
पुष्पा का गर्मी से बहुत बुरा हाल था। उसकी सांस फूली हुई थी और पूरे कपड़े पसीने से भीगे हुए थे। गीता अपनी माँ को एक गिलास मटके का पानी देती है।
ये लो माँ, मटके का पानी पी लो।
मटके का हल्का सा ठंडा पानी पीकर पुष्पा की थकावट थोड़ी सी कम होती है।
मैं समझ सकती हूँ माँ, आपको हमारी कितनी चिंता होती है, लेकिन ऐसा भी नहीं है कि आपको अकेले ही काम करना पड़े। हम दोनों बहनें आपका साथ निभाने के लिए हमेशा आपके साथ हैं। कल से आप अकेले काम करने नहीं जाओगी, हम भी आपके साथ चलेंगे। ठीक है बेटी, जैसा तुम कहती हो वैसा ही होगा।
पुष्पा ये कहने के बाद थोड़ी देर लेटकर आराम करने लगती है। गीता देखती है कि टोकरी की वो सब्ज़ियाँ खराब होने वाली होती हैं तो वो उन्हें काट कर बना लेती है ताकि उन सब्जियों को फेंकने की ज़रूरत न पड़े।
चलो माँ, खाना खा लो। खाना नहीं खाओगी तो शरीर में ताकत कहाँ से आएगी? कभी कभी तो मुझे बहुत अफसोस होता है कि मैं तुम दोनों को वो ज़िंदगी नहीं दे पा रही हूँ, जिस ज़िंदगी की तुम दोनों हकदार हो। जब से तुम समझदार हुई हो, तब से ही मेरा साथ निभा रही हो। तुम्हारे पिताजी तो मेरा साथ छोड़कर चले गए और किसी और से उन्होंने शादी कर ली। काश के उन्होंने ऐसा कभी ना किया होता।
कोई बात नहीं माँ, आप हमारे साथ हमारे लिए तो हो। देखना, एक ना एक दिन इसी सब्ज़ी को बेचकर हमें बहुत तरक्की हासिल होगी।
निहारिका जैसा कहती है, वैसा ही होता है। बहुत कठिनाइयाँ सहन करने के बाद धीरे धीरे उनकी सब्ज़ी की दुकान पहले से अच्छी चलने लगती है। अब लोग उनके पास आते हैं और उन्हीं से सब्ज़ी खरीदते हैं। बहन जी, जरा हरी हरी सब्ज़ियाँ तो देना। आपकी हरी सब्ज़ी से हमारा परिवार स्वस्थ रहता है। <laughs> वरना तो गाँव में जो लोग सब्ज़ियाँ बेचते हैं, वो तो केमिकल वाली सब्ज़ियाँ होती हैं, जिनके अंदर सब्जियों को हरा भरा करने के इंजेक्शन लगे होते हैं।
हाँ भाई, सही कह रहे हो। पुष्पा बहन अपनी दोनों बेटियों के साथ अपने खेतों में लगी रहती हैं, दिन रात मेहनत करके जो ये सब्ज़ियाँ उगाती हैं, उन्हें ताज़ा ताज़ा बेचती हैं। तभी तो मुझे इनकी दुकान से सब्ज़ी लेने में जरा भी डर नहीं लगता।
अब लोगों की ऐसी बातें सुनकर पुष्पा बहुत खुश होती है। फाइनली उसकी दुकान अच्छी खासी चलने लगती है, जिससे उनके घर की परेशानियाँ धीरे धीरे खत्म हो जाती हैं। वहीं पुष्पा ने जो पैसों की वजह से अपनी बेटियों की पढ़ाई छुड़वाई थी, अब वो पैसा कमाकर उनकी पढ़ाई दोबारा से शुरू कर देती है।
बेटियों, तुम्हारी माँ बहुत गरीब है, लेकिन उसके अंदर तुम्हें कामयाब बनाने का हौसले बहुत ज़्यादा है और मैं चाहती हूँ कि मेरी दोनों बेटियाँ पढ़ाई लिखाई करके कुछ बने और मेरा नाम रोशन करें। क्या तुम मेरा नाम रोशन करोगी? हाँ माँ, आप चिंता मत करो, एक दिन हम दोनों बहनें मिलकर आपका नाम ज़रूर रोशन करेंगे।
इसी तरह कुछ वक्त बीत जाता है, दोनों बेटियाँ बड़ी हो जाती हैं, दोनों की स्कूली पढ़ाई पूरी हो जाती है और अब पुष्पा अपनी दोनों बेटियों को पढ़ाई के सिलसिले में शहर भेज देती है और खुद वहाँ गर्मी सहन करती हुई अकेले रहती है। बेचारी पुष्पा हर दिन भरी गर्मी में सब्ज़ियाँ बेचकर वापस घर की तरफ़ जा रही होती है, लेकिन ज़्यादा गर्मी की वजह से उसे बहुत तेज चक्कर आते हैं और वो सड़क पर चक्कर खाकर गिर जाती है। उसकी टोकरी की सब्ज़ियाँ भी इधर उधर बिखर जाती हैं। तभी वहाँ एक गाड़ी रुकती है जिसके अंदर से उसकी दोनों बेटियाँ निकलती हैं।
माँ माँ उठो ना, देखो हम वापस आ गए। ये क्या माँ, आपकी तो तबीयत बहुत ज़्यादा खराब है। कोई पानी दो, जल्दी से कोई पानी दो।
वहाँ खड़े इतने सारे लोगों में से एक व्यक्ति निहारिका को पानी देता है। निहारिका पानी की बूंदें अपनी माँ के मुँह पर छिड़कती है।
अरे निहारिका, गीता, तुम दोनों वापस आ गई।
गीता के ऊपर डॉक्टर की ड्रेस और अपनी छोटी बेटी निहारिका के ऊपर फौजी की ड्रेस देखकर पुष्पा बहुत खुश होती है।
आखिरकार तुम दोनों कामयाब हो गई, मेरी मेहनत सफल हो गई। माँ, बहुत दुख उठाए हैं आपने। आपने ही गर्मी में खून पसीना बहाकर हमें आज इस मुकाम पर पहुँचाया है। अब आपको और परेशान होने की ज़रूरत नहीं है और ना आपको गर्मी में सब्ज़ियाँ बेचने की ज़रूरत है। हम आपको यहाँ से शहर ले जाने के लिए आए हैं। अब हम वहीं रहेंगे।
इस तरह सब्ज़ी बेचने वाली माँ की बेटियाँ कामयाब हो जाती हैं। दोनों बेटियाँ अपनी माँ को शहर में बड़े से फ्लैट में लाकर रखती हैं, जहाँ उनके फ्लैट में एसी लगा होता है। इसी के चलते अब गर्मी में पुष्पा आराम से रहती है और उसे कोई काम करने की ज़रूरत नहीं पड़ती।